Hello friends, kichdi यानि की मरीजो वाला खाना, but actually नहीं, kichdi you can make it very exotic, kichdi का मतलब होता है mixture of foods, वो चाहे दाल चावल का हो, चाहे दलिया दाल का हो, या किसी और सीरर और पल्सिस का हो, तो ऐसे kichdi के आज हम बात करने जा रहे हैं, जो की आप अपनी सुविधा के हिसाब से, अपनी जरू बना सकते हैं, और आप से लो कालरिक भी बना सकते हैं, खिचरी एक complete food है, कैसे, छोटे बच्चों के लिए, जो की वीनिंग डाइट पर हमारी वीनिंग डाइट स्टार्ट होती है, जिन बच्चों के लिए, तो उनके लिए अगर हम खिचरी देते हैं, तो हम 70% चावल और 30 परसें डाल की रेशो में बनाते हैं, कुशिश करते हैं, कि हम उसे धुलीवी डाल की दे, जब बच्चा टॉलरेट करने लगता है, तो उसके बाद हम उसे चिलके वारी डाल या फिर वराइटी ओफ फूड के साथ भी हम उसे मिक्स्चर कर सकते हैं, फिर हम बात करते हैं, तो एडल्स के लिए खिच्री चाहे किसी का स्टामक अपसेट हो, या फिर थोड़ा सा लाइट खाने का मन हो, उस डियूरेशन में भी हम खिच्री को प्रेफर करते हैं, तो खिच्री को हम बहुत तरह से एक्जॉर्टिक और बहुत इंट्रस्टिंग बना सकते हैं, अब अ बहुत ज़्यादा भूक नहीं रहती, बहुत ज़्यादा फिजिकल आक्टिविटी नहीं रहती, तो खिच्री एक ऐसा complete protein है, ऐसा complete food है, जिससे आप बहुत ज्यादा तरीके से fancy भी बना सकते हैं, interesting भी बना सकते हैं, अब जब हम छोटे बच्चों की बात करते हैं, तो छो की दाल, मसूर की दाल, धुली, उड़त की दाल, या फिर छिलका उड़त की दाल, या फिर मसूर की दाल, ऐसी दालों से भी आप खिच्री मना सकते हैं, with adding lots of colorful vegetables, and the vegetables should be the seasonal one, आप उसे पालक भी आद कर सकते हैं, आप गाजर, प्यास, टमाटर, आप उसे बहुत अच्छे तर पनीर अड़ कर दे, आप एग अड़ कर सकते हैं, आप सोया पाउडर अड़ कर सकते हैं, आप थोड़ा सा चना भी आड़ कर सकते हैं, या चनी की दाल अड़ कर सकते हैं, तो ऐसी चीज़े जो होती हैं, उनको बहुत अच्छा नरिश्मेंट देती हैं, अब खिच्री को compliment क करने के लिए अगर आप उसमें कर्ड का इस्तमाल करते हैं, तो अगें, कर्ड is very very gut friendly for everyone, for every age group, तो अगर आप वो इस्तमाल करते हैं, तो बहुत अच्छा है, और बाकी, I hope के आज के बार आप कभी खिच्री को boring food, या बीमारों का food के नाम से नहीं जानेंगे, खिच्री is a complete food and it can go for any age group and everyone can enjoy at any stage of time and you can enjoy this खिच्री with lots of chutneys, जो कि आपको antioxidants देते हैं, जो लोग flexis, nuts वगरा नहीं खाना चाते हैं, तो अगर आप उसमें crush करके डाल देते हैं, तो आपको antioxidant भी भरपूर मात्रा में मिलते हैं और बाकी आप उसके साथ उसमें अगर curry leaves का तड़का लगाते हैं, आप प्राई का तड़का लगाते हैं, आप सरसो का तड़का लगाते हैं, तो आप variety of खिच्री बनाकर enjoy कर सकते हैं खिच्री में आप सीरिल के तौर पर brown rice भी यूज़ कर सकते हैं, ओट्स भी कर सकते हैं, आप दल्या भी यूज़ कर सकते हैं, और आप समा के चावल भी इस्तमाल कर सकते हैं, तो इस तरह से आप डिफरेंट तरह की chutneys के साथ अगर आप खिच्री को खाते हैं, तो आपको ब हैं एलन खिच्री हैं, दलाओ सीरि तो आपको खाते ही संगोल ही यूज़ कर वे तो कुतियछ खेयों की जालन हैं, दो traff माली बाएफवान कन तंग हैं, अपको रूंख साथ कर सकते हैं, तो तो घूराओ में प्ष णगरेंग की जालने के इसमालन हमें, अकर आपको इक सरा suis